राश्ट्रुपती चुनाव में काम कर गया मोधी का मास्टर स्ट्रोप। राश्ट्रुपती चुनाव में वो लोग भी साथ जिनसे मोधी को नहीं थियाज। जिसने कॉंग्रेस को दिया समर्थन वो भी राश्ट्रुपती चुनाव में मोधी के साथ। अब नरेंद्र मोदी विपक्ष के भी साथियों को अपने पाले में करने में सफल हो रहे हैं। राश्ट्रुपती चुनाव जिसके लिए 18 जुलाई को वोटिंग होनी है। NDA की पृतियाशी त्रौपदी मुर्मू है। और कॉंग्रेस समेत विपक्ष ने जिस चुनाव के लिए यश्वन सिनहा पर दाओ खेला है। उसी विपक्ष को एक के बाद एक छटका मिल रहा है। क्यूंकि राश्ट्रुपती चुनाव के मामले में मोदी कम मास्टर स्ट्रोक काम कर गया है। और इसी के साथ ही बीजोपी नीत अंडिये की जीत लगभक्ते हो गई। क्यूंकि बीजेडी, YSR कॉंग्रेस पार्टी, बहुचन सबाज पार्टी, टीडीपी, जेडीएस, शिरोमडी अकाली दल, शिवसिना के बाद अब कॉंग्रेस को जटका देकर जेमेम भी द्रौपती मुर्मो को समर्थन देने जा रही है। जी हाँ, जार्खन मुक्ती मोर्चा ने गुरुवार को मुर्मो को समर्थन देने की घोशना कर दी है। से ज्यादा मत आ चुके हैं, जिनमें से 3,08,000 मत बीजेपी और उसकी सहयोगी दलों के हैं। बीजेडी के पास 32,000 वोट हैं, जो कुल मतों का 2.9 फीस दी हैं। ओडिशा की 147 सदसी विधन सभा में सत्ता रोड बीजेडी के 114 विधायक हैं, जबकि बीजेपी के 22 विधायक हैं। लोग सभा में बीजेडी के 12 और राजसभा के 9 सदसे हैं। AIA-DMK 17,200 वोट, YSR कॉंग्रिस पार्टी 44,000 वोट, TDP 6500 वोट, शिवसेना 25,000 वोट, जनता दल्स सेकुलर 56,000 वोट। ये सभी पार्टियां भी मुर्मों को अपना समर्थन देने को तयार। इसके अलावा राजसभा चुनावों के परिणाम के बाद उच्छ सदन में बीजेडी सदस्यों की संख्या भी बानवे हो गई हैं। और लोग सभा में बीजेडी के कुल 301 सदस्य हैं। इन सब में जारखन मुक्ती मोर्चा का जटका कॉंग्रस को काफी तेज लगा होगा क्यूंकि कॉंग्रस की सहयोगी होने के बाद भी एंडिये के राश्ट्रुपती पत के उमीदवार को अपना समर्थन दे रही है। इस मौके पर जामुमो प्रमुक शिबू सोरेन ने कहा आजादी के बाद पहली बार किसी आदिवासी महिला को राश्ट्रुपती बनने का गौरव मिलने जा रहा है। प्रगदेशील गटबंदन ब्लॉक का हिस्सा है। जैसे शिवसेना इसी तरह अनुसूचित जाती अनुसूचित जनजाती अन्य पछड़ा वर्ग और अल्पसंखे के एजंडा का समर्थन करते हुए आंद्रुप्रदेश की सत्ता रूड वायसार कोंग्रेस और प्रतिद कर रहे हैं। फिर पंजाब में शिरोमणी अकाली दल भी तो मुर्मो को ही अपना समर्थन दे रहा है। अब जब एंडिये उमीदवार द्रौपदी मुर्मो को जिताने के लिए विपक्षी पार्टिया भी साथ खड़ी दिखाई दे रही हैं तो फिर भला उनको इस चुन उमीदवार के तौर पर नामिक किया है। वहीं एंडिये ने ओडिशा के मयोर भंज किये का दिवासी महिला द्रौपदी मुर्मो को अपना उमीदवार घोशिद किया। वैसे जब द्रौपदी मुर्मो को इतना समर्थन हासिल है तो फिर क्या कहता है आपका द्रौपदी मुर्मो की जीत पक्की है। इस पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट कर हमें अपनी राय जरूर बताएं।